इस सीरीज में हम डील करेंगे with important government schemes तो भारत सरकार की अलग-अलग जो आपको मंत्राले हैं उनके अलग-अलग schemes चलते हैं तो हम इसको कोशिस करेंगे कि ministry-wise आपको explain करें जो exam पस-पस से important हो सकते हैं हर ministry के बहुत सारे schemes चलते हैं अगर आप देखोगे तो जैसे simply एक बात कर ले ministry of education की ही तो करीब-करीब तीस से ज़्यादा schemes उसके चलती हैं but government exam के preparation के perspective से जो हमें schemes की जूरत है हम उसको चर्चा करेंगे या तो वैसे schemes जो बहुत ही important है आपको flagship schemes जिसको कहते हैं या तो वैसे schemes जो लेकर news में कुछ किसी कारण को लेकर के चर्चान में रहे हूँ या जो तीसरा type का scheme है जो कि आपको name based होता है वो उसके नाम थोड़ा अलग तरीके के होते हैं और वो आपको important बन जाता है question exam perspective से तो हम उसको deal करेंगे एक-एक ministry को मैं try करूँगा कि आपके जो मुख्या उनके scheme से वो cover करा दूँ बात करते हैं आज जो हम जिस ministry को target करने वाले हैं वो है ministry of women and child development और ministry of women and child development की अगर बात करें तो इसका जो एक flagship scheme है that is mission portion 2.0 या इसको इसी का आपको आगे कहा जाता है integrated nutritional support program तो main इसका purpose जो है आपको नाम से clear हो जाएगा अब बात करते हैं इसके launching की तो launch हुआ था 2021 में और ये initiative मैं आपको बता चुका हूँ हम M.O.W.C.D. की बात कर रहे हैं इसके पहले portion अभियान हुआ करता था 2017 में बात में इसको 2022 में 21 में इसको थोड़ा सा इसमें और कुछ changes करी गई main जो purpose है यो नाम से आपको clear हो जाएगा portion portion मतलब की जो आपको इंडिया में एक man nutrition का challenge है man nutrition यानि की जो लोगों को खान पान है वो सही से enough नहीं हो पा रहा है उसके वज़े से कमजोरी होती है है बीमारियां होती है उसको address करने का प्रियास किया गया है यहाँ पर दोनों perspective को address प्रियास किया गया है एक तो कि जतनी calorie की requirement हो फुलfli करी जाए शाथ ही साथ जो micronutrients की deficiency होती है उसको address करने का प्रियास किया गया है अब बात करते हैं कि इस mission के objectives क्या है तो आप देखिए हर mission को हम इसी तौर पर पढ़ेंगे कि उसके main objectives क्या है उसका target group क्या है उसका aim या focus क्या है ये हमारा purpose होगा तो पहली बात हमने देख ली कि 2021 में launch हुआ ministry of women and child development का है इसके बाद पहला जो purpose है वो है reduced malnutrition अब reduce malnutrition में अगर आप इसको address करते हैं तो आप stunting को reduce करेंगे stunting का मतलब होता है कि बहुत से बच्चे होते हैं जिनकी age तो हो जाती है बट उनकी height नहीं बढ़ पाती ठीक है तो this is low height for age तो ये इसको stunting और भारत में ये काफी समस्या है stunting की साथी साथ underweight underweight मतलब उनके उमर के हिसाब से जो है उनका weight नहीं बढ़ा या wasting wasting का मतलब है कि that is low weight for height ठीक है यहाँ पे wasting जो है इसको भी आप कहा जाता है low weight for height ये आपको समस्याइं देखने को मिलती है जो खास करके जो 6 साल से कम बच्चे होते हैं ठीक है तो girls भी जो है आपको 18 साल से कम की जो girls है उनको साथी साथ भारत में pregnant women को भी proper diet नहीं मिल पाती है तो pregnant women को और साथी साथ lactating mothers, lactating mothers वो mothers जिनकी बच्चे होने वाले हैं ठीक है इसका उसके बाद इसका main purpose यही है कि जो है सबको basic diet मिल सके आपको सबके diet के diversity वे focus किया जा सके optimal nutrition सबको दिया जा सके और optimal nutrition के लिए आपको क्या होगा आपको जो है काफी variety of diet आपको खाने चाहिए अलग-अलग type की जो food है वो मिलनी चाहिए तो उसको fulfill करने का प्रयास किया गया है dietary adequacy जितनी जोड़त है उतनी मिले साथी साथ behavior change तो जैसे भारत में ठास करके जो लोग जिनकी income कम है उनका main focus होता है कि चावल और गिहूं खा लेने का है यानि कि केवल और केवल carbohydrates पर focus होता है तो carbohydrates पर केवल focus ना हो बाकि जो जो जोड़त की चीज़े हैं कि आपको protein मिले आपको fiber मिले आपको micronutrients मिले वो सभी चीज़ें दी जाएं साथी साथ इसका होगा कि promote convergence आपको जो बहुत सारी schemes government की चलती है अलग-अलग departments की चलती है जो कि nutrition से related है उन सब को एक जगह पे लाया जाए और इसको करने के साथ ही जो आपको institutional capacity होनी चाहिए कि इस scheme को implement करने के लिए जो सरकार के पास साथर होने चाहिए उसको भी पर्याप मात्रा में बहतर किये जा सके ठीक है तो capacity of institutions जो है उनको भी develop किया जाए इसके बाद अगर बात करें कि इसमें आपको components क्या-क्या है तो components of mission portion two point जो देखोगे तो सक्षम आंगनवारी एक जो है ओ component आपको दिखेगा सक्षम आंगनवारी जो है तो आंगनवारी scheme आपको पता होगा कि आपको पंचायत में ये local centers होते हैं और यहां पर आंगनवारी जो है इसके बात करी गई कि इनका infrastructure improve किया जाए इनकी capacity building करी जाए जो भी आगनवारी में काम करने वारे workers and helpers हैं ताकि आपकी service quality delivery है service delivery की जो quality है वो बहतर हो सके ठीक है ये हमने देखा यहां पर साथी साथ आपको देखोगे अगर तो यहां पर dietary diversification की बात में बता चुका हो food fortification food fortification में क्या होता है तो जैसे आपका मान लोगों की चावल है या गेहू है तो उसमें अब हो सकता है कि आपको हमें लगा कि इस target group में यहां पर iron की कमी है जैसे normally lactating women's में कम हो जाती है तो यहां पर क्या किया जाएगा कि आपको छोटे छोटे जो आपको iron के आपको components होते हैं उसको क्या किया जाएगा इसमें introduce किया जाएगा इसमें mix कर दिया जाएगा और mix करने के बाद इनको दिया जाएगा तो इसी को क्या कहते है fortification जैसे आप नमक में देखोगे तो आप नमक के packet पे आपको दिखेगा iodine fortified या sodium fortified तो इस तरीके से आपको अगर आप milk के packet पे भी देखोगे तो वहाँ पे भी fortified milk जो है आपको मिलता है तो इसी तरीके से जो चावल गहूं है इनको भी क्या किया जाए fortify किया जाए साथ ही चाथ local millets जो local level पे produce होते है चाहे वो रागी हो जाए चाहे वो कोडो मिलेट हो जाए चाहे वो पल मिलेट हो जो भी मिलेट हो उसको वहाँ पे introduce किया जाए इसके बाद अगर बात करने की features की इस scheme की क्या है तो आप याद रखेंगे कि 6 group को target करता है जो कि एक है बच्चे 0 से 6 साल तक adolescent girls 11 to 19 years pregnant women lactating mothers and women in the preconception period ठीक है ये आपको 6 group जो है याद रखने है अप्रोच जो ये focus करता है integrated approach बहुत सारे schemes को हमने बाद करी एक साथ लेके चला आता है तो आगरणवारी services को लेके एक साथ आया adolescent girls के लिए जो लग से scheme चल रहे थे उसको एक साथ लाया जैसे सबला scheme करके चल रहा था portion अभियान को मिलाया इसने ताकि सारे को एक साथ लिया जा सके और इसके बाद जो है not only schemes को आपको different ministry and departments at national and state level इनको भी आपको include करता है साथ में इसके अलावा आप अगर देखोगे तो यहाँ पे कही न कही फोकस जो है वो behavioral change पे भी है यह हमने बात करी है ताकि लोगों को aware किया जा सके कि भाई आप healthy dietary practices कैसे मनाएं आपनाएंगे इसके साथी साथ यहाँ पे क्योंकि digitalization का जमाना है तो portion tracker जैसी आपको technology या platform का यूज हो रहा है जिसकी वज़र से हम इसको real time में track कर सके कि चीजें किस तरीके से चल रहे है monitor जो है वो purposefully आपका बेहतर तरीके से हो पाए तो यह एक flagship scheme है आपको government of India का ministry of women and child development का next scheme की तरह बढ़ते हैं वो है integrated child development services scheme और यहाँ पे जो focus है that is on the early childhood development तो बच्चे अगर आप सुनते होंगे कि जीरो से 6 साल में उनका सबसे ज़्यादा उनका दिमाग का विकास होता है अगर उस time में हम बच्चों को target कर सके बहतर से तो यह आपको हमारे जो बच्चे हमारे future जो होगा वो ज़्यादा secure हो पाएगा ध्यान रखेंगे यह भी flagship scheme है आपको हलाकि यह बहुत पहले से चल रहा है नाम बदल बदल के चलते रहते हैं schemes के बट अगर इसको early period से trace करें तो कहीं न कहीं 1975 से आपको चल रहा है इसका जो objective है क्या है तो its objective is to provide the supplementary nutrition supplementary nutrition मतलब कहने का मतलब जैसे supplements आप नाम सुनते हो कि तो doctor के पास जाते हो तो supplements एड करते हैं खाने के साथ चाथ यह vitamins बगएरा एड कर लेना तो उसको क्या कहते है supplement यानि कि आपके diet के अलावा जो चीजें diet से पूरी नहीं हो पा रही है उसको support किया जाएगा इसको यह अपने आप में full diet नहीं है बट आपकी जो needs से उस diet को fulfill करने में थोड़ा सा role इसका हो सकता है साथी साथ इसका promoting early detection and treatment of health problems को भी पहले अगर detect कर लिया जाए तो उसको treat करना साम होता है साथी साथ immunization यानि कि जो आपको ठीका करन किया जाता है वो ठीका करन भी सही तरीके से किया जा सके also it lays the foundation for proper psychological, physical and social development of the child ठीक है उसका मांसिक, उसका सारीरिक और समाजिक विकास बच्चे का सही तरीके से हो सके तो इसके लिए आपको early childhood education पे focus किया जाता है प्री स्कूल एजूकेशन यानि बच्चे स्कूल में जाने से पहले जो प्री स्कूल एजूकेशन होता है साथी साथ play based learning activity तो बच्चे खेल कुछ से जो चीजें है वो सीखे main जो है इसका focus है that is to reduce the incidence of mortality बच्चों को अगर आप immunize करेंगे उनको proper food मिलेगा तो mortality कम होगी जो मृत्यूदर है वो आपको कम होगी ठीक है साथी साथ जो आपको morbidity कुछ health issue हो जाते है malnutrition हो जाता है या school dropout बच्चे तवियत खराब होने की वज़े से school से ही बाहर निकल आते हैं उसको खाने को नहीं मिले वो school पढ़ेगा क्या ठीक है तो यह इस चीज को फोकस करने का प्रयास है और अगर यह हम सही से कर पाएं तो यह जो poverty की आपको cycle है वो खतम हो सकते है क्या होता कि कोई गरीब है ठीक है अब यह poor है तो इसको खाना नहीं मिल रहा है तो खाना नहीं मिला तो इसकी development कम हो गई अब development कम हो गई तो इसकी employment opportunity कम हो जाएगी employment opportunity कम हो गई तो यह फिर से गरीबी का जो यह cycle है यह cycle आपको चलता रहता है तो कहीं न कहीं यह cycle को break करने का प्रयास कर रहा है कि यहाँ पर target करते हुए कि development में बाधा ना आए साथ ही साथ यहाँ पर भी जो है बहुत सारे आपको departments को यहाँ पर भी collaborate किया जाता है ताकि बच्चों को comprehensive तरीके से उनका development हो सके इसके बाद अगर बात करें इसमें components क्या क्या है तो इसमें जो major components मिलेंगे वो पहले आपको आंगनवारी centers मिलेंगे तो इसलिए मैंने आपको आंगनवारी centers को वहाँ detail में discuss नहीं किया तो यह क्या है दीजार दो community based centers यह आपको हर जो पंचायत लेबल पे मिलेंगे और यही जो है आपको focus point है of the ICDS delivery यहाँ पर यह बहुत सारी services देते हैं जैसे कि hot meals का provide करना गरम खाना देना health check-up कराना टीका करन करना preschool education जो आपको छोटे बच्चों को देना और साथी साथ counseling for mothers तो जो मा है उनको भी आपको घ्यान सहायता देना मदद देना counseling देना कि किस तरीके से आप अपने बच्चों का ख्याल रख सकते हैं इसके बाद आगनवाडी workers यह जो है यही लोग है जो इस काम को करते हैं they are the frontline workers यही लोग जो है आपको manage करते हैं और services को delivery करते हैं ठीक है यह ध्यान रखेंगे में जो role है इली का है आपको देखने मिलेगा साथी साथ supplementary nutrition की हमने बात करी तो यह क्या करता है hot cooked meals and take home rations यह दोनों ही provide कराता है to the pregnant and lactating mother and children under six years of age तो यह सब टॉम्स आप ध्यान रखेंगे तो यह question ऐसे ही पूछ लेगा आपसे कि भाई यह supplementary nutrition किसको किसको दिया जा सकता है ठीक है तो ध्यान रखेंगे lactating mothers and जो है आपको pregnant mothers और साथी साथ जो है children under six years of age यह दिया जाता है साथी साथ टिका करन जो है आंगलवारी centers यह भी कहीं ना कहीं timely immunization जो है उसको टिका करन बहुत सारी बिमारियों का यह कराते है regular health checkups कराते रहते हैं to the अगलवारी centers ताकि भाई पहले ही जो अगर कोई बिमारी है तो उसको पहले ही हम address किया सके हो पकड़ में आ जाये तो also यहाँ पे कहीं ना कहीं play based learning activities की बात होती है तो क्योंकि preschool education पे focus है तो preschool में बच्चों को आप क्या सिखा होगे तो आप खेलों के दौरा आप उनको सिख बहुत जादा होता है करीब करीब 90% हो जाता है तो उस age group को यहाँ पे target करने का प्रयास किया गया है साथी साथ mother meeting and counselling यहाँ पे regular meeting होते रहता है ताकि बच्चों को बताया जा सके कि मां को बताया सके कि बच्चों का ख्याल कैसे रखना है कैसे बच्चों को nutrition provide करना है उनके आप समझ सकते हैं empowering women for a safer future ताकि सकती से ही आप समझ रहे हो कि women को इस तरीके से सक्चम बनाया जाए ताकि future में उनका role आपको बहतर हो सके ध्यान रखेंगे it was launched in 2018 ministry of women and child development यह ध्यान रखेंगे decision umbrella scheme यानि कि इस scheme के अंदर में बहुत सारी schemes चल रही है जिसमें कि जो main focus है वो ह women safety पे security पे and empowerment को women को कि इस तरीके से सक्चम बनाया जाए जहाँ पर बात वही है कि women जो है they can live with dignity and contribute to the nation's development इसके जो दो सब scheme है वो है mission sample और mission सामर्थ है संबलता से अब समद सकते हैं कही नगाई safety and security से related है ताकि जो आपको existing mechanism है women safety को ले करके उसको आपको किया जाए अच्छे तरीके से develop किया जाए समर्थ है जो है it aims to empower women economically and socially इसको जो है develop करने का प्रयास किया गया है अब जो है key objectives क्या है mission सकती के तो आप देखिए आप समद सकते है women safety and security को improve करना empower women socially and economically साथी साथ promote gender equality तो अगर women gender gap हम bridge कर पाएंगे तो women को क्या होगा equal opportunity आपको हर स्थेत्र में देखने हमें मिलेगा ठीक है अब जो है इसके दोनों सब schemes को हमेके करके समझते हैं तो इसमें जो scheme है sumble तो sumble मतलब women safety related है तो यहाँ पर क्या-क्या objectives है तो objectives अगर आप समझेंगे तो scheme आपको clear हो जाईगी तो इसका जो एक objective है that is to enhance access to justice and legal aid ताकि जो भी आपको women है जिनके साथ कुछ गलत हुआ है तो उनको assistance मदर प्रोवाइड करी जाए legal awareness उनको develop किया जाए legal service है जानी अगर कानूनी सलाह की जुरत है कानूनी मदर की जुरत है तो वो उनको दिया जाए जिन women के साथ भी किसी तरीके की समस्या है related to violence या कोई भी legal issue है तो साथी साथ यहाँ पे आपको जैसे one stop center और आपको women help line जैसी चीज़ों को और बहतर करना इनकी functioning को बहतर करना इसके अलावा women के लिए एक safer environment को create करना ठीक है यहाँ पे जो है public and private spaces में तो आप यह से देखते हैं कि रात होते ही लड़किया या औरतें घर से निकलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है या बसों में चलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो इन सब चीजों को भी कही न कहीं target करने का प्रयास यहाँ पे है साथी साथ gender equality and women empowerment को focus करना है ठीक है तो safety concern जब आप दूर करेंगे अब जैसे आप ठीक है कि लड़किया भी रात में 8 बजे तक आ प्राइड रेंज ओफ इंटिग्रेटेड सर्विसेघ बहुत सारी सर्विसेघ अंडर वन रूफ दिया जाता है तो विमें फेसिंग वाइलेंस इंक्लोडिंग मेडिकल एड हो गया legal assistance हो गया police assistance हो गया counselling हो गया shelter हो यह सारी सुभी धायन जो है विमेन को दी जाती है women help line जो है यह आपको toll free help line है जो कि 24 into 7 काम करता है और यह women को जो अगर इसे कोई मुश्किल है तो they can get help from this however यह merge कर दिया गया है 112 के साथ यह ध्यान रखेंगे इसके अलावार जो है universalization of women help line यहाँ पे women help line services सारे district में आपको इडिया के available है आपको shelter homes दिया जाता है in the districts जो भी आपको distress में है women तो अगर कहीं न कहीं अगर मुश्किल है उनको रहने के लिए तो उनको safe accommodation provide करने का काम जो है इस scheme के अंदर किया जाता है इसके अलावा इसका एक focus कहीं साइबर क्राइम से भी related है ठीक है और यहाँ पर ध्यान रखेंगे women and children दोनों के लिए है तो यहाँ पर awareness component था that was the samarth है और samarth है का मतलब है कि women को आपको सक्षम बनाया जाए कोई आपको खुद से develop करें empowerment होगा तो economic participation उनकी हो पाएगी यहाँ पर जो है women economic participation को बढ़ाने की बात करी गई है और इसके लिए हुआ है कि इनका skill development training करेंगे आपको promoting entrepreneurship and facilitating access to financial services यानि कि training देना entrepreneurship की spirit promote करना कि हम खुद का रोजगार करेंगे और साथी साथ जो finances की जुरत होती है वो इनको provide किया जाए ताकि यह financially independent हो सके इसके अलावा promote social inclusion and empowerment तो यहाँ पे भी यही है कि remove the social barriers इसको खतम किया जाए social barriers मतलब क्या कि जैसे अब education में आपको औरते कम मिलेगी political participation का कम मिलेगा या घरों में decision making की छमदा भी कम होती है तो इन चीजों को जो समाजी का आपको barriers से उसको दूर करने का प्रियास किया गया है और यह सब जब हम काम कर पाएंगे तो gender gap को हम bridge करेंगे और इसके बाद जो society आपको होगी it will be more equitable and inclusive society जो है हम create कर पाएंगे अब यहाँ पे अगर components की बात करें mission समर्थ था कि तो skin development scheme की हमने बात करी entrepreneurship development program की बात करी financial inclusion की बात करी इसका ही एक component आपको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ भी हुआ करता था ठीक है यहाँ पे आप बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ को जो पहले आपका scheme अलग से चला करता था इसको भी mission समर्थ कंदर में कर दिया गया ठीक है इसके अलावा जो है यहाँ पे विमेन अगर distress में है कोई परिशानी में है तो उनको भी support किया जाए खास करके अगर कोई video है या victims of trafficking जिनको आप आप देखोगे है कि बहुत सारे लोग prostitution में उनको traffic कर लेते हैं या कहीं पे जो है उनको फसा के रखे हुए रहते हैं those facing destitution अगर कोई गरीबी में है तो इन लोगों की मदद करी जाए कैसे through the skill development and income generation activities तो यह आप याद रखेंगे mission सक्ति और mission सक्ति के अंदर में समर्थ है और संबल तो यह जो है आप अगर ध्यान रखेंगे तो ministry of women and child development के यह तीन major scheme हमने देखे पहला हमने देखा वो था आप को portion 2.0 ठीक है दूसरा हमने जो देखा that was ICDS integrated child development scheme और तीसरा जो था वो था mission सक्ति और mission सक्ति के अंदर में ही हमने दो scheme देखे that is the symbol and समर्थ है तो यह चार scheme आप ध्यान रखेंगे from the purpose of ministry of women and child development आप हमें follow कर सकते हैं telegram पे आपको यह जो है इन lectures की PDF आपको मिल जाएगी साथ साथ you can also follow us on social media handles और साथी साथ आप like and subscribe and share करें और इस तरीके से मैं आपको एक एक ministry वाइस जो है आपको schemes लेके आता रहूँगा so thank you have a good day and keep studying